नमस्कार विरे विद्यारतियों जैसा कि आपको विद्यत है कि हमने पेपर धर्ड अरम किया था उसमें हमने मौडुलर ग्रोथ पर डिसकस किया था हम इसे आगे का चेप्टर आज अध्यान करेंगे चेप्टर का नाम है शूट एपिकल मेरी स्टेम प्रो शिर्शस्त विबा जैसा कि हम जानते हैं कि एक बीज जब विजांकरुन करता है तो पलिम्यूल और रेडिकल से मुलांकुर और प्रांकुर से प्रोत अंतर और मूलत अंतर का निर्मान होता है तो यहां पर जो विभाजनकारी कोशिक आए हैं जिनमें विजब विभाजन की शमता होती है इसक को हम आगे यहां पर डिस्कस करेंगे हैं कि अधिकल मेरी स्टेम को अध्यान प्रारम करने से पूरू हमें जनरल इंट्रोड़क्शन ओफ प्लैंट एनाटोमी पर विचार करना चाहिए प्लाइंट एनाटोमी एक ग्रीक सब्द है जो दो सब्दों से मिल करके बना है एना और तैन्र आत्वर करे ँई यहनी हम पादप की आंत्रिक स्रंचना का अध्यन करें तो हम उसे आंत्रिक आकारी की या पादप शारीरी की नाम देते हैं इस में हम आंत्रिक एक्सरंजनाओं का अध्यान करते हैं तता इसी की एक और सिनोनीम साका है इस्टोलोजी ओतिकी या उत्तक विज्यान लेकिन यहां पर उत्तक विज्यान में हम मात्र उत्तकों के परकार और उत्तकों की जो वेवस्ता है अरेज्मेंट है उसके उपर ही हम अपना ध्यान केंद आध्यान करना तो यहां पर बाहई याकार की external morphology की रूप में हम अध्यान के साथ-साथ आंतरिक सरंचनाओं का अध्यान करते हैं इसलिए यहां पर हम इसे plant anatomy कहना उचित समझते हैं कोशी का और उत्तर के बारे में हम पूर्वा में अध्यान कर चुके हैं कोशी का पादप श काम में लेते हैं तब यहां पर यह एक उसका हिस्सा होती है उसके पर साथ समान कोशी का मिल करके और एक कोशी का समूख का निर्मान करती है जिसे उत्तर कहते हैं अभी हम इसकी definition देखेंगे यहां पर हम देखें कि एंग्योश्पम और जिन्मोश्पम जो की दो पीडी कि प्लैंट्स इस प्रफिटिग प्लैंट्स रहें वह डिपलॉइड होता है इंट यह देखना ज्यादा उचित है कि दूसरे अन्य जो गृूप हैं जैसे तेलोफाइटा ब्रैफाइटा ट्रीडोफाइटा आधि की जो सरंचनात्मक व्यवस्ता है वह सरल होती है और पादब के सीर सस्त भाग पर चैनले मोलत अंतर हो प्रॉत अंतर हो उस पर कुछ घुरेंग रिजञ्ट warrior 2 पर पाये जाते हैं जो एसी कोशिकाओं से निर्मित होते हैं जो नीरंतर विपाजन करते वे नमीन को सिखाओं का निर्मान करती है चीशू मिलकर के टीशू सिस्टम्स का उत्तक तंत्र का निर्मान करते हैं यहां हम यह जान लेते हैं कि टीशू सब्द या उत्तक क्या है और इसकी क्या सर्व सम्मत परिवासा होती है उत्तक सब्द का गटन ग्रिव ने किया था उसके अनुसार दे सेल्स तोजार सिमिलर इन सेप साइप फंक्शन ओरिजन एंड डिवलप्मेंट पांच विशेस परकार की जो लख्षण होते हैं कोशिका के उन में यदि सभी कोशिकाएं समान हो तब उसको हम उत्तक केते हैं कि इसका तात्री यह हुआ कि कोशिकाओं का ऐसा समू जिसकी सभी कोशिकाएं आकार आकरिती कारिये विश्यस रूप्ष उत्पति वह परिवर्दन की दरस्टी से समान हो उत्तक कहलाती है यहां पर कोशिकाएं जो साइज सेप में समान हो अपना जो है वो परिवर्दन और उसका उत्पति जो है वो समान रूप्ष हो और समान कारी के लिए वो परियुक्त होती हो उस समू आफ कोशिकाओं के समू को हम उत्तक कहते हैं पादप में विशेज परकार के उत्तकों का सहयोग पादप निर्मान में पाया जाता है यदि हम उत्तक को परकार के रूप में देखें तो पादप में दो परकार के उत्तक पाया जाते हैं विभाजोत की उत्तक और इसता ही उत्तक विभाजोत की उत्तक का सीधा सीधा तात्परिय निकलता है विभाजोत का तात्परियोता विभाजन सील या जिसमें विभाजन की शम्ता हो तो यहां पर जो विभाजन की शम्ता उत्तक बनते हैं उनके मुख्य लक्षन पर एक वार अपना द्यान द्रस्टि को डालते हैं विभाजन वाले उत्तक अतार्थ विभाज कोषिकाओं में सतत विभाजन यूट ये कोषिकाएं होती हैं जो उत्तक का निर्मान करती हैं इन में पुनरावरती लगातार समसूत्री विभाजन होता रहता है कोशिकाओं के आकरती आयताकारिया बहुभुजी होती है और इनकी कोशिका बित्ती सेलूलोस से निर्मित होती है दिवत्यक कोशिका बित्ती का यहां अबाव होता है हम समझ सकते हैं कि विभाजन सील कोशिकाओं है इसलिए दिवत्यक बित्ती का लाज पएबंधी कोसिक होती हैं उनकी इस अपिसकहुष् घंकर फड्रकर सबत शमर्गरतां हें फिर भी आँ भोड़ता ओन्ट्रजि करणों उनसे होगाँ होना है क्रिश्टलों या रहों का अबाव होता है लवक समानेते प्राक लवक अवस्ता में यहां उपस्तित होते हैं जीव दरूब्य सगन होता है जिन रीक्तिकाओं का बाह होता है लेकिन कुछ प्राग रीक्तिकाओं की कम मात्रा में उपस्तिती देखी गई है एक चुपर क्ःज पस्टा सु गटि इंदरक इसमें पाया जाता है उत्यकों के जब हम उत्तक के परकार देखेंगे से अलग से हम उत्तक के कारिय के आदार पर विभाजवत की उत्तकों के क्या कारिय हैं वहां पर हम इसको वर्णित करेंगे कि विभाजवत की उत्तक के वर्गी करण की बात करें तो यहां पर विभाजवत की उत्तक का वर्गी करण हम चार आधार पर करते हैं best on origin and development यायनि उत्पति और परिवर्धन के आदार पर baixo बिजर ऊफ डिवीजन विबाजन के तल के आदार पर ब्यास्डान पोजिशन इंग प्लाइट बोडी पद्प श्रीर मेंगे इस्थीन के आदार पर बेस ऑं फंक्सन जिसका कि अभी जिकर किया था कारिय की आदार पर अतार्त यहां पर जो जो के विफाज़ोत की कितने परकार के विबाज़ोत की टीशई पाए जाते हैं उसका वरगिकरनःसरी में जो जो की करभोत्पत्भ और परीवफदन गतल पादफ स्यरीज में इस्तिती और कारिय का का कारियों को अधार माना गया है हम आगे के लेशन में इसी से अपनी बात आरम करेंगे कि उत्तकों की जो वर्गी करण है उसको हम आगे जारी रखेंगे दन्यवाद